नमस्ते, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद न्यूज चैनल इंडिया न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। आपके साथ हूं मैं सोनल दहिया। इस खास पेशकश में आज चर्चा होगी CAA को लेकर। दरअसल केंद्र सरकार ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी CAA का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इसके साथ ही यह कानून देश भर में लागू हो गया है। CAA को हिंदी में नागरिकता संशोधन कानून कहा जाता है। इससे पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से आए गैर मुस्लिम शरणार्थियों को नागरिकता मिलने का रास्ता साफ हो जाएगा। CAA के ऑनलाइन पोर्टल की रजिस्ट्रेशन के लिए तैयारी कर ली गई है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसका ड्राई रन भी कर लिया है। सूत्रों ने कहा है कि CAA इन पड़ोसी देशों के उन शरणार्थियों की मदद करेगा जिनके पास दस्तावेज नहीं है। मंत्रालय को लंबी अवधि के वीजा के लिए सबसे ज्यादा आवेदन पाकिस्तान से मिले हैं। वहीं गृह मंत्री अमित शाह दो महीने में दो बार कह चुके थे कि CAA लोकसभा चुनाव से पहले लागू किया जाएगा। ये देश का कानून है, इसे कोई नहीं रोक सकता। संसद ने CAA पर 11 दिसंबर 2019 को मुहर लगाई थी। तो कुल मिलाकर हिंदुस्तान ने CAA लागू हो चुका है और इसी मुद्दे पर इस खास पेशकश में चर्चा एक खास पैनल के साथ, लेकिन उससे पहले ये बयान सुनिए।
सरकार ने आज CAA जारी करने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आइए मेरे साथ कुछ लोग हैं, उनसे जानते हैं क्या उनकी प्रतिक्रिया है। मैम, CAA लागू हो गया आज से, नोटिफिकेशन जारी कर दिया केंद्र सरकार ने, क्या कहेंगे?
हम केंद्र सरकार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। उन्होंने CAA लागू करा है। इसमें अल्पसंख्यक महिलाओं के लिए बहुत मान सम्मान मिलेगा, उन्हें अपने भारत की नागरिकता मिलेगी। इसलिए मैं प्रधानमंत्री जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ।
आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम राजवीर सिंह है।
जी, CAA लागू हुआ उसके बारे में बताइए, क्या कहेंगे?
देखिए, CAA जो लागू किया गया है इससे किसी को कोई नुकसान नहीं। जो आतंकित हैं, प्रताड़ित हैं, अपना देश छोड़ करके भारत के अंदर काफी वर्षों से रह रहे हैं, उनको एक नागरिकता देने का प्रावधान अगर सरकार कर रही है तो ये बहुत ही लाभकारी निर्णय है, उनके हित में है।
आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम गोपाल शर्मा है।
CAA लागू हो गया, क्या कहेंगे?
केंद्र सरकार और मोदी जी का धन्यवाद। उन्होंने एक ऐसे, अ, इस कानून को पास किया जिससे बहुत सारे लोग जो देश की नागरिकता से विहीन थे और ऐसे जीवन यापन कर रहे थे जैसे वो इस दे-, इस देश में उनका कोई हो ही नहीं, ऐसे लोगों को संबल प्रदान करने का काम किया है। और मोदी जी ने ये कोई ऐसा कानून लेकर के नहीं आए और खासतौर पर उन लोगों की छाती पे कुठाराघात जरूर हुआ है जो एक वर्ग विशेष को, समुदाय विशेष को बेवजह भड़का करके सड़कों पर उतारने का काम कर रहे थे, उनकी छाती पे भी कुठाराघात करने का काम किया है। और मोदी जी ने कोई नया काम नहीं किया। नेहरू और लियाकत का जो समझौता था उसका कड़ाई से पालन करने का भारत सरकार के माध्यम से निर्देश देने का काम किया है और उन लोगों को बल देने का काम किया है जो लोग ऐसे जीवन यापन कर रहे थे, खाना बदोशों की तरह जीवन यापन कर रहे थे, जिनका बेटा, जिनकी बच्ची अठारह अठारह वर्ष की हो गई और उनका विद्यालय में एडमिशन नहीं हो पा रहा था। ऐसे लोग जिन लोगों को भारत की नागरिकता वो चाहते थे और नहीं मिल पा रही थी, और ऐसे देशों की छाती पे भी कुठाराघात हुआ है जो केवल एक धर्म का एजेंडा लागू करके धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक लोगों का उत्पीड़न करने का काम करते हैं। ऐसे लोगों की छाती पे भी कुठाराघात हुआ है। और मैं कहता हूं कि भारत माता का बहुत बड़ा आंचल है, वो लोग जो धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक थे वो लोग भारत में आए, उनका स्वागत करने का काम मोदी जी ने किया। धन्यवाद।
तो आप देख सकते हैं कि लोगों ने स्वागत किया है CAA का। अंजू मिश्रा, जी इंडिया न्यूज़, संभल।
और इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार राजीव शर्मा हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। सबसे पहले उन्हीं से चर्चा करते हैं। राजीव जी, आ, हमने देखा कि बार-बार कई तरह की भ्रांतियां भी पैदा हुई CAA को लेकर, अभी भी कई जगह विरोध लोगों का देखने को मिला। उसके बाद आखिरकार जो है दोनों सदनों से पास होने के बाद कानून की शक्ल में आया CAA और अब लागू होने की बात कही जा रही है। सबसे पहले तो मैं चाहूंगी कि दर्शकों को जरा बहुत आसान शब्दों में इसे समझा दीजिए।
देखिए, ऐसा है कि ये दिसंबर 2019 में एक्ट पारित हुआ था और जनवरी 2020 में राष्ट्रपति ने इस पर सिग्नेचर किए थे।
हम्म।
और इसकी प्रक्रिया ये होती है कि छः महीने के भीतर इसके नियम बना दिए जाने चाहिए। जो भी कानून आप पारित कर रहे हैं उसके छः महीने के भीतर नियम बन जाने चाहिए और नियम नोटिफाई हो जाने चाहिए।
हम्म।
लेकिन नौ बार हो चुका था, नौ बार एक्सटेंशन मिल चुका था, ये नौ बार, नौ बार संशोधन मिल चुका था।
आठ बार शायद। हम्म, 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 हम्म,
अब आगे संभावना नहीं थी।
हम्म,
दूसरी बात यह है कि अब इस लोकसभा का समापन भी होने जा रहा है, अगले चुनावों की उद्घोषणा होने वाली है, तो ये इस समय सरकार को करना भी था।
हम्म, हम्म,
अच्छा, दूसरी बात ये कि जो अभी मुश्किल से 18 मिनट पहले जो अमित शाह के ट्विटर हैंडल से, एक्स से जो ट्वीट किया गया है, उसमें अभी कहा गया है the Modi government today notified the citizenship amendment rules 2024।
हम्म, Right.
इसमें उन्होंने ये भी कहा है कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में वो अल्पसंख्यक जो धार्मिक रूप से प्रताड़ित किए जाते थे, प्रताड़ित किए जा रहे हैं या गए हैं, और वो लोग भारत आ गए हैं और वो, वो भारत की नागरिकता चाहते हैं, तो उन्हें नागरिकता दे दी जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
उनसे यात्रा दस्तावेज भी नहीं मांगे जाएंगे। जो पोर्टल बना हुआ है उस पोर्टल पर वो अपनी जानकारी भरेंगे और उनको नागरिकता दे दी जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
भ्रम ये फैलाया जा रहा था कि बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से लोग आएंगे और यहाँ के मुसलमानों की नुकसान पहुंचाएंगे, यहाँ के मुसलमानों की नागरिकता छीन के उनको दे दी जाएगी, जबकि ऐसा नहीं है।
हम्म, राइट। जी जी जी। हम्म।
आज से रमजान का पवित्र महीना शुरू हो रहा है।
हम्म।
हमारे यहाँ दो बड़े फिरके हैं, बरेलवी और देवबंदी।
हम्म हम्म
उनके मौलानाओं को चाहिए, उनके उलेमाओं को चाहिए कि वो इस बात की जो भ्रम फैला हुआ है उसको दूर करें, क्योंकि हिंदी और अंग्रेजी साफ-साफ दोनों भाषाओं में लिखा हुआ है इस अधिनियम, इस कानून में, कि ये अधिनियम नागरिकता देने का अधिनियम है, किसी की नागरिकता लेने का अधिनियम नहीं है।
हम्म। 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 छीनने का नहीं। हम्म।
जी
बिल्कुल राजीव जी, और देखिए अभी चूंकि इसको चुनावों से जोड़कर भी बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है, क्योंकि बहुत समय से चर्चा तेज थी, लेकिन अब लोकसभा चुनाव बेहद नज़दीक है, तो इस पर राजनीति का दौर भी पुरजोर चल रहा है।
देखिए, राजनीति तो हो ही रही है।
हम्म।
जैसे ही पहली बार ये ट्वीट आया कि आज ये नोटिफाई कर दिए जाएंगे रूल्स, सबसे पहले ममता बनर्जी का बयान आता है, ट्वीट करती हैं कि हम इसको लागू नहीं होने देंगे।
हम्म।
ममता
और साथ ही साथ ये भी कह रही हैं कि हम इसको पूरा पढ़ेंगे, अगर हमें लगेगा कि हाँ विरोध किया जा सकता है जहां पर हम अपनी बात कहेंगे। हम्म।
जी, तो अब आप ये देखिए कि वो केंद्र में मिनिस्टर रह चुकी हैं, इस समय चीफ मिनिस्टर हैं, वो जानती हैं कि किस तरीके से कानून पारित होते हैं, वो CAA के बारे में बहुत अच्छी तरीके से जानती हैं, क्योंकि सरकार ने CAA को पारित करने से पहले उसकी प्रतियां सारे लोगों को दी थी, बताई थी कि कैसे कैसे हम इसमें संशोधन करने वाले हैं भाई, और इसमें किसको नागरिकता देंगे और किसी की नागरिकता लेंगे नहीं।
हम्म हम्म। राइट।
ममता बनर्जी अच्छी तरीके से इस चीज को जानती हैं, लेकिन ममता बनर्जी को पश्चिम बंगाल में एक वर्ग विशेष के, अब उसमें छुपा नहीं है, मुसलमानों के वोटों को ध्रुवीकृत करना है, पोलराइज करना है, इसलिए वो आज ऐसे बयान दे रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अदरवाइज अगर वो सियासत ना करें तो साफ-साफ है, वो हिंदी में पढ़ना वो पढ़ सकती है, हिंदी ना पढ़े अंग्रेजी पढ़ सकती हैं। साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो रिलीजियसली परसिक्यूटेड लोग हैं, रिलीजियसली परसिक्यूटेड लोग हैं, वो भी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, ये जो लोग वहां की अल्पसंख्यक हैं, वो जो, जो भारत भाग करके आए हैं या आ, आएंगे, उनको यहाँ की नागरिकता दी जाएगी, केवल उनको नागरिकता दी जाएगी और किसी को नहीं।
हम्म। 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 ठीक है, मौलाना शहाबुद्दीन मुस्लिम धर्मगुरु भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
जी
मौलाना साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
आ, मौलाना शहाबुद्दीन जी, अभी राजीव जी की बात भी आपने सुनी कि कई तरह की राजनीतिक बयानबाजी इस पर चल रही है, बहुत सारे भ्रम लोगों के भीतर हैं, फिक्शंस लोगों के भीतर हैं, लेकिन अब तो तमाम चीजें साफ हैं।
अरे
आप हिंदी में नहीं, आप अंग्रेजी में पढ़ लीजिए, किसी भी तरह से पढ़िए, लेकिन चीजें पूरा क्रिस्टल क्लियर नजर आ रही हैं।
क्यों पड़ी लकड़ी करो?
फिर ऐसा क्यों विरोध की तस्वीरें सामने आ रही हैं, क्या है फिर मुद्दा?
दो तुम तो आई गई मीटिंग पर।
देखिए, अभी अभी जब ये भारत सरकार ने ये कानून को लागू किया तो मैंने तुरंत ही ये कानून
आपकी आवाज हम तक क्लियर नहीं आ रही है। PCR please check the voice.
मेरी आवाज पहुंच रही है आपको?
जी जी जी, प्लीज।
भारत सरकार ने जैसे ही कानून लागू किया, नोटिफिकेशन जारी किया और मुझे इसकी इत्तला मिली तो मैंने तुरंत पहली फुर्सत में इस लागू किए कानून का मैंने स्वागत किया, इस्तकबाल किया और मैंने बाज़ाब्ता तौर पर बयान जारी किया।
हम्म। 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 हम्म।
अब शायद वो आपको बयान अब तक अभी मेरा नहीं पहुंच पाया है, मगर मैं अब आपके रूबरू हूं तो बताना चाहता हूं कि भारत सरकार ने यह अच्छा कदम उठाया है और आ, हम जैसे लोग तादाद में लोग इस कानून का इस्तकबाल करते हैं, स्वागत करते हैं और मैं तो मशवरा दूंगा तमाम मुसलमानों को कि इस कानून का स्वागत करें।
हम्म। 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 हम्म।
उसकी वजह यह है कि दो हज़ार चौदह तक जो लोग भी हिंदुस्तान में आए, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से, और वहां पर उनके साथ में वो मजहबी लोग थे और उनके साथ में जो है वो ज्यादतियां हुई, उनको सताया गया।
हम्म।
वो लोग यहाँ आए और काफी सालों से भारत में रह रहे हैं और उनको शहरियत नहीं मिली है।
हम्म।
तो ये कानून को शहरियत देगा, उनको नागरिकता प्रदान करेगा।
हम्म।
तो हर आदमी का हक हासिल है कि वो शहरियत ले, नागरिकता ले।
हम्म।
तो ये एक बहुत बेहतर कदम उठाया है भारत सरकार ने कि जो लोग एक जमाने से हमारे मुल्क में रह रहे थे और उनको शहरियत नहीं मिली थी, राशन कार्ड, पहचान पत्र और पासपोर्ट, वोटर आईडी ये नहीं बनवा सकते थे, तो अब ये उनको सहूलत प्रदान कर दी गई है, सहूलत दे दी गई है और एक ऐसा कानून बना दिया गया है जिसके जरिए से उन लोगों को शहरियत दी जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
मैं तो दिल से भारत सरकार के इस कदम का इस्तकबाल करता हूं। बहुत बेहतर कदम है, पहले ही ये था।
चलिए, बहुत अच्छी बात है कि आप इससे इत्तेफाक रखते हैं। हम्म। ठीक है राजीव जी,
देर आयत दुरुस्त आयत।
ठीक है, राजीव जी से ही चर्चा कर लेते हैं। राजीव जी देखिए, बहुत सारे इसमें पहलू सामने आ रहे हैं, कुछ लोग विरोध में हैं, कुछ लोग पक्ष में हैं, लेकिन इस पूरे कानून को जब हम पढ़ते हैं तो जो बांग्लादेशी सीमा से सटे हुए असम और पश्चिम बंगाल का जो इलाका है वहां पर बहुत ज्यादा इसको लेकर विरोध देखने को मिला है। असम के लोग लगातार ये तर्क दे रहे हैं कि बांग्लादेश से जो हिंदू आएंगे वो यहाँ के लोगों के मूल अधिकारों पर इसका बहुत सारा फर्क पड़ेगा। मैं चाहूंगी कि हमारे, क्योंकि आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, चीजों को बेहतर समझते हैं, तो समझाइए भी जरा।
देखिए, इसमें साफ साफ इसकी प्रस्तावना में लिखा हुआ है, जो रिलीजियसली प्रोसिक्यूटेड लोग हैं, जो 2014 तक आ चुके हैं, उनको अभी नागरिकता दी जा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
जो घुसपैठिए हैं उनको नहीं।
हम्म। हम्म।
ये घुसपैठियों में और शरण शरण मांगने वालों में दोनों में फर्क होता है।
तो हमें समझना होगा।
हम्म।
और वहां पर जहां आप असम की बात कर रही हैं, आसाम में जो लोग रिलीजियसली परसिक्यूटेड लोग आए हैं उनको तो दिया ही जा रहा है भाई, वहां तो CAA nrc पहले से लागू है, तो वहां से वहां तो कुछ फर्क पड़ने वाला ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
जो भ्रम फैलाया जा रहा है वो पश्चिम बंगाल में भ्रम फैलाया जा रहा है, वो उत्तर प्रदेश में भ्रम फैलाया जा रहा है, वो बिहार में भ्रम फैलाया जा रहा है। ये ऐसी जगहों में भ्रम फैलाया जा रहा है जहां पर मुसलमान अच्छी खासी तादाद में हैं और बहुत सारी ऐसी विधानसभाएं हैं जहां पर उनका वोटिंग परसेंटेज तय करता है कि वहां कौन सा जनप्रतिनिधि जीत कर आएगा।
हम्म। हम्म।
पश्चिम बंगाल में कुछ कंस्टिट्यूंसी ऐसी हैं जहां पर मुस्लिम परसेंटेज, वोटर्स का परसेंटेज 34% है, 43% है, कहीं 64% भी है।
हम्म। राइट। हम्म।
तो ये, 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 ये जिम्मेदारी हमारे नेताओं की है, हमारे राजनेताओं की है, चाहे वो मुख्यमंत्री हैं या वो केंद्र की राजनीति करते हैं या अपने राज्य की राजनीति करते हैं, उनको ये समझना होगा कि किसी भी कानून को लेकर के कोई गलत फहमी देश में ना फैलाएं।
हम्म।
एक ममता बनर्जी के बयान की वजह से जो एक रिलीजियस प्रोपेगेंडा खड़ा किया जा रहा है वो न खड़ा ना हो।
हम्म। हम्म।
आपको मालूम है कि बरेली में आला हजरत का मरकज है, वहां पर एक नेता है तौकीर रजा खां, चूंकि वो रजा आला हजरत से आते।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है राजीव जी, इसी पर हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। इसी बीच पीयूष अग्रवाल अधिवक्ता भी हमारे साथ जुड़ गए हैं और चूंकि कानूनन मसला है तो पीयूष जी से भी हम ओपिनियन ले लेते हैं, वो एज अ लॉयर कैसे देखते हैं इसे? पीयूष जी।
जी नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को मेरा बहुत नमस्कार।
जी।
देखिए, जहां तक कानून की बात है, नागरिकता का जो कानून
हम्म।
है उसका वो central government के डोमेन में आता है।
हम्म।
मेरी आवाज आ रही है?
पीयूष जी, आपकी आवाज थोड़ा कट कट कर आ रही है, प्लीज आ, अपनी बात कंटिन्यू कीजिए।
जी, जहां तक नागरिकता
हाँ, हाँ,
का सवाल है वो central government के डोमेन में आता है, है तो
हाँ, ये आवाज में थोड़ा दिक्कत है, हम एक बार फिर से।
नागरिकता से जुड़े जितने भी कानून है वो central government ही ला होना संभव नहीं है।
हाँ हाँ, ये बात भी कही जा रही है।
इस तरह के जो बयान अगर कोई दिए जा रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ राजनीति से प्रेरित है, उसका कानून से कोई लेना देना नहीं। एक चीज।
ठीक, हाँ, ओके।
दूसरी चीज ये है कि सिटीजनशिप की भी नागरिकता ली नहीं जाए। कुछ लोग जो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में पीड़ित रहे हैं किसी पंथ या धर्म को फॉलो करने की वजह से,
हम्म।
ये कानून उनके लिए है। उसमें कट ऑफ डेट डे जो लोग यहाँ आ गए हैं
हम्म। चलिए आप हाँ।
वो अब ये जो नियम लाए गए हैं रूल्स, उस
हम्म। ठीक है, पीयूष जी लौटेंगे आपके पास, आवाज को थोड़ा दुरुस्त करने की कोशिश करेंगे हम, थोड़ा नेटवर्क इशू है शायद। मुस्लिम धर्मगुरु भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं, मौलाना शहाबुद्दीन जी। मौलाना शहाबुद्दीन जी, जिस तरह से अभी पीयूष जी कह रहे हैं कि राजनीति से प्रेरित मसला है, इसका कानून से कोई लेना देना नहीं है, तमाम तरह का की जो भ्रांतियां थी वो राजीव जी ने अभी क्लियर भी की, लगातार हम स्क्रॉल भी कर रहे हैं क्या लिखा गया है, क्या पढ़ा जाना चाहिए, तमाम जो हिंदी इंग्लिश पढ़ने वाले लोग हैं वो पढ़ सकते हैं साफ तौर पर जो चीजें लिखी हुई हैं और क्लियर हैं, बट फिर भी एक धड़ा इस बात को कह रहा है कि ये राजनीति से प्रेरित मसला है।
देखिए, इस कानून का मुसवदा मैंने भी पढ़ा और इसका मुताला किया है, बहुत गहराई से मुताला किया, तो इसमें मुसलमानों से मुतालिक कोई बात नहीं है और मुसलमानों को घबराने की और डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। हम्म।
और जिस तरीके से बहुत सारे जो सियासी लीडरान हैं वो इस तरह बयान देते रहे, मुसलमानों को डराते और धमकाते रहे कि अगर ये कानून आ गया तो मुसलमान जो है वो सेकंड शहरी हो जाएंगे और उनकी नागरिकता छीन ली जाएगी।
हम्म।
तो मुसलमानों के दरमियान बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो गहराई से नहीं सोचता है और समझने की सलाहियत नहीं रखता है।
हम्म।
वो इस तरह के बयानों के उसमें आ जाते हैं, झांसे में आ जाते हैं और उससे फिर गुज़श्ता सालों आपने देखा होगा बहुत सारी जगह एहतजाजी मुजाहरे हुए, धरना प्रदर्शन हुआ, इन तमाम चीज़ों का नज़रिया था।
हम्म।
मगर उस पर सरकार की और सरकार से वाबस्ता जो लोग हैं उन लोगों का नाकामी ये रही कि वो गलतफहमियों को दूर नहीं कर सके और उन्होंने कोई ऐसा मोमेंट नहीं चलाया पब्लिक के दरमियान जिससे जो गलतफहमियां पैदा हो गई थी उन गलतफहमियों को दूर किया जाए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हम्म।
बस हाथ पे हाथ रख के बैठे रहे तो गलतफहमियां पैदा।
बहुत बहुत महत्वपूर्ण बात आप ये कह रहे हैं। मैं इसी पर राजीव जी से चर्चा करना चाहूंगी। राजीव जी, हमने देखा पिछले दिनों बहुत से दंगे हुए, पचास से ज्यादा लोगों की जानें चली गई, चार राज्यों ने इसे एक तरीके से अस्वीकार्य कर दिया। बट क्या क्या रहा, क्या आपको लगता है रूट कॉज क्या रहा? क्या समझा नहीं पाए लोग, समझ नहीं पाए, भाषा क्लियर नहीं थी, क्या दिक्कत थी?
सोनल, आप ये देखिए कि अगर मैं कहूँ कि भाई इस समय रात नहीं हो रही है और आप कहें नहीं रात है, मैं कहूँ नहीं रात हो ही नहीं रही है, इतनी सारी लाइट यहाँ दिखाई दे रही है, तो ये मानने के ऊपर है भाई।
हाँ। हाँ। हम्म।
आप, आप सीधे सीधे लिखा हुआ है, ये पब्लिक डोमेन में है, जब कानून बन गया तो पब्लिक डोमेन में आ गया है, आप जाकर के देख लो, उसमें पढ़ लो।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि आप किसका विश्वास करेंगे? आप प्रधानमंत्री का विश्वास नहीं करेंगे, आप प्रधान मुख्य उसका अपना गृह मंत्री का विश्वास नहीं करेंगे, आप आप किसी दूसरे व्यक्ति का विश्वास नहीं करेंगे, तो आप विश्वास करेंगे किसका? आप भी किताबों का विश्वास कर लो, संविधान का विश्वास कर लो, मुख्यमंत्री का विश्वास कर लो, आप, आप गृह मंत्री का विश्वास कर लो, आप प्रधानमंत्री का विश्वास कर लो, आपको विश्वास तो करना पड़ेगा भाई। और विश्वास नहीं करो तो किताब सामने रखी हुई है, आप किताब खोलो और देख लो उसमें है या नहीं है। और ये कहना है कि सरकार ने इस पर कोई अभियान नहीं चलाया, सरकार ने चीख चीख के कहा है, हम लोगों ने चीख चीख के कहा है, हम लोग मीडिया हैं, हम लोगों ने चीख चीख के इस बात को बताया है कि ये नागरिकता छीनने का कानून नहीं है।
हम्म। हम्म।
आपने भी कई बार इस बात को पढ़ा है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में किसी की नागरिकता नहीं जा रही है।
हम्म।
जब हम चीख करके कह रहे हैं, मीडिया चीख करके कह रहा है, तो भाई कहां से आ रहा है? आ रहा है वो ममता बनर्जी जैसे लोगों की तरफ से।
फिर ये जो माहौल खराब करने वाले लोग हैं, ये कौन है राजीव?
भाई इसमें सियासी लोग हैं, इसमें साफ साफ भाई इस समय तो सामने सबसे पहले ममता बनर्जी आई है ना, इसमें वो वो रिलीजियस लोग जो पॉलिटिक्स में घुसे हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने उस समय मुझे रोक दिया, मैं तौकीर रजा की बात कर रहा था, उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी बनाई हुई है, जो पिछले चुनावों में उन्होंने कांग्रेस के साथ में वो चुनाव लड़े थे, वो उन, वो उनका वह रिलीजियस नहीं, उनका भी पॉलिटिकल मसला है।
हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
और यहाँ सबसे बड़ी अफसोसजनक बात यह है कि अधिकांश वो लोग जो अपने धार्मिक नेता की बात पर आंख बंद करके विश्वास करते हैं, वो झूठ को भी सच मान लेते हैं।
हम्म।
तो यहाँ हम लोगों की भी ये सब सारे लोगों से गुजारिश रहेगी कि भाई आप संविधान जाके पढ़ लो, जो नियम लिखे हैं उन्हें जाके पढ़ लो, और कहीं किसी की नागरिकता नहीं जा रही है।
हम्म। हम्म। तो ये किस लेवल पर फेलियर रहा?
जो
अगर ऐसा हुआ, दंगे हुए या लोग नहीं समझ पाए, तो किस लेवल पर फेलियर रहा ये?
ये जो राजनीतिक लोग हैं उनको समझाने में, उनसे समझौता करने में सरकार नाकाम रही। आप ये कह सकते हैं कि भाई आप ममता ममता बनर्जी की शर्तें मान लेते तो ममता बनर्जी शायद इसको स्वीकार कर लेती।
हम्म।
आप तौकीर रजा की खां की बात की बात मान लेते तो शायद तौकीर रजा भी ना मान जाते।
हम्म। हम्म।
आप अगर मदनी साहब की बात मान जाते, उनसे समझौता कर लेते तो मदनी साहब भी कहते साहब कुछ नहीं लिया। तो सरकार कहाँ तक जाकर समझौता करेगी और क्या और क्या किस लिए समझौता करेगी?
हम्म। हम्म।
अरे भाई आपकी आपकी आपसे कोई चीज छीन करके नहीं ले रहे हैं।
जी।
और यहां तो भारतीय संविधान में तो सबको एक बराबर अधिकार दिया गया है। 19 से लेकर 25 तक संविधान में सारी चीजें सबको एक बराबर दी गई हैं।
ठीक है।
और उसके अलावा, इसके अलावा भी है, आज जो संशोधन किए गए हैं उसमें मुसलमानों को अलग से व्यवस्थाएं की गई हैं।
हम्म। ऑल राइट।
मुसलमान की यहाँ माइनॉरिटी अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूट भी चला सकते हैं।
हम्म। जी। ठीक है। पीयूष जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? पीयूष जी, आवाज आ रही है मेरी आप तक? आप प्लीज कुछ बोलिए, आप आप कुछ बोलिए ताकि हम देख पाए कि टेक्निकली दुरुस्त हुआ मामला या नहीं।
जी जी बताएं। जी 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 आ रही है, बताएं। जी जी बताएं, आपकी आवाज आ रही है मेरे पास।
ठीक है पीयूष जी, हाँ पीयूष जी, बहुत सारे जिस तरह से अभी राजीव जी ने भी बताया कि आप सारी चीजों को साफ तौर पर देख सकते हैं और कुछ राजनीतिक लोग हैं जो लोगों को उकसाने का काम कर रहे हैं। आप तो अधिवक्ता हैं, कानून को समझते हैं, आपने सिरे से यही बात कही कि ये पूरी तरीके से राजनीतिक मसला है। मैं चाहूंगी कि आप अपनी बात को थोड़ा विस्तार दें क्योंकि हम सुन नहीं पाए टेक्निकल दिक्कत के कारण आपकी पूरी बात।
जी पीयूष जी, लगता है कोई दिक्कत है।
देखिए, मेरा कहना ये है, मैं ये जो चीज कहना चाह रहा हूं वो ये है, आप देखिए किसानों को लेके जो एमएसपी, जो किसानों को लेके जो एमएसपी,
हाँ हाँ हाँ। हम्म
किसानों को लेके जो एमएसपी तय की सरकार ने, उस पे कोई भी राजनीतिक बयानबाजी
हम्म हम्म ठीक है पीयूष जी, सॉरी टू से कि अभी भी आपकी आवाज में थोड़ा दिक्कत है, हम आपको बेहतर सुन नहीं पा रहे हैं, आपकी आवाज सही से नहीं आ पा रही।
शुरू में नहीं आ रही थी। अब ये फिर से चुनाव आ रहे हैं तब ये आ रही है, लेकिन बीच में
हम्म ठीक है, मौलाना जी के पास मैं चलती हूँ।
जो मिनिमम सपोर्ट
मौलाना शहाबुद्दीन जी, एक छोटा छोटा सा ओपिनियन आपसे चाहेंगे, क्योंकि ये भी एक व्यक्ति विशेष की अपनी भी जिम्मेदारी होती है। परिवार से एक व्यक्ति से समाज बनता है, समाज से देश बनता है, उसके अपने कुछ उसूल होने चाहिए, अपनी कुछ जानकारी बुद्धि होनी चाहिए कि वो पढ़ लिख कर चीजों को समझे और वो किसी के बहकावे उकसावे में ना आए।
देखिए, भारत सरकार ने जब कानून बनाया तो भारत सरकार की जिम्मेदारी है कि वो उस कानून के बारे में पब्लिक को बताए, आवाम को बताए, और जो आवाम के दिलो दिमाग में गलतफहमियां हैं उस गलतफहमियों को निकालने की भी जिम्मेदारी भारत सरकार की है और भारत सरकार के लोगों की है, और या उससे वाबस्ता जो पॉलिटिकल पार्टियों के जो लोग हैं उनकी जिम्मेदारी है।
का डेढ़ गुना रहेगा, उसका जब कोई मुद्दा बना ही नहीं तो मुद्दा नहीं बनाए। उसी तरह से ये CAA कानून अमेंडमेंट आया था 2019 में, ये चुपचाप
ये जो है वो आ, अभी राजीव जी जो कह रहे थे कि प्रधानमंत्री की बात पर भरोसा नहीं, मैंने बैठते ही सबसे पहले मैंने इस कानून का स्वागत किया और कह रहा हूं, मगर राजीव जी को एक लफ्ज भी नहीं मिल सक, मिल सका कि भाई स्वागत जो कर रहे हैं उनका शुक्रिया अदा करें, जो स्वागत नहीं कर रहे हैं उनको तो आप जो लान तान कर रहे हैं वो करते रहिए।
हम्म नहीं, राजीव जी ने आपकी पूरी बात सुनी है और आपकी बात पर ही जवाब दिया है।
मगर जो है
ठीक है राजीव जी, बहुत छोटी छोटा सा कमेंट।
देखिए, मैंने सारे मुसलमानों को नहीं कहा, मैंने सिर्फ उन लोगों को कहा है कि जो सियासत में धर्म का घालमेल कर रहे हैं इस समय या ममता बनर्जी कर रहे हैं। बहुत सारे यहाँ पर मुसलमान ऐसे हैं जिन्होंने इसका स्वागत किया है, मुस्लिम धार्मिक मंच ने इसका स्वागत किया है। और मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने टीवी चैनल पर आकर इस बात को कही है। आप जैसे मुसलमानों की जरूरत है इस देश को, और वो इस चीज को कहें कहें आगे बढ़ करके, आपने सही कहा है। और CAA का जो विरोध करते रहे वो 99% लोग करते रहे, 1% 2% अब लोग ऐसे भी हैं जो इसको समझ रहे हैं और आगे आ रहे हैं, और आप जैसे लोग आगे आएंगे तो सारी भ्रांतियां दूर हो जाएंगी।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया राजीव जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। पीयूष जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मौलाना शहाबुद्दीन जी मुस्लिम धर्मगुरु हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो CAA फाइनली लागू हो चुका है और इसको लेकर कोशिश की हमने अपने इस शो में कि वरिष्ठ पत्रकारों से चर्चा कर सकें, जो भ्रांतियां लोगों के भीतर हैं उनको हम दूर कर सकें, लेकिन बावजूद इसके कई जगहों पर विरोध देखने को मिल रहा है। तो कोशिश गुजारिश यही है लोगों से कि आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करें, तमाम चीजों को लिखें, पढ़ें और उसके बाद कोई फैसला लें। किसी के बहकावे उकसावे में आकर आप किसी भी तरह के विद्रोह का हिस्सा न बने, यही अपील है हमारी आपसे। नमस्कार।